Hey guys, welcome to Pihu TV. आज मैं आपको Salwar ke ponche पे zip अटैच करके बताऊंगी। इस तरह से बाजू की मोहरी पे और प्लाजो पैंट की मोहरी पे भी zip अटैच की जा सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Salwar पे zip लगाने से पहले ponche रेडी कर लेने हैं और इस पे मैंने ये वाली zip अटैच करनी है। आप चाहो तो मैचिंग zip भी ले सकते हो। ये मैंने इसलिए ली है क्योंकि ये काफ़ी अच्छी लगती है लगाई हुई। Salwar की ये सीधी साइड है, इसे ऐसे फोल्ड करते हुए रखना है और जितना पोंचा रेडी रखना है उतने पे निशान लगा लीजिए। मुझे साढ़े छः इंच तैयार रखना है तो मैंने साढ़े छः इंच पे मार्क किया। आप जितना रखना चाहते हो आप उतने पे मार्क कर लीजिए। अब जैसे Salwar में तिरछी silai लगाते हैं ना, इसी तरह से मार्क कर लेना है। और मैंने ponche की चौड़ाई ढाई इंच ली है। आप जितना रखना चाहते हो आप उतना रख सकते हो, तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, जितना आप चौड़ा पोंचा पहनना चाहते हो। अब जैसे ये मार्किंग की है ना, सेम इसी तरह से दूसरी साइड पे भी मार्किंग कर लेनी है। साढ़े छः इंच नीचे से पोंचा रखा जितना तैयार है और इसको भी तिरछा मार्क कर लिया। zip को ओपन कर लेना है और zip की उल्टी साइड ऊपर की तरफ करते हुए रखनी है। इसका एंड यहाँ पे रखेंगे Salwar के बिल्कुल किनारे पे और इसे इस ड्रॉ की हुई लाइन के ऊपर रखते हुए स्टिच करना है। यहाँ किनारे किनारे पे silai लगानी है। इसके लिए मैं सिंगल प्रेशर बूट का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से इसमें silai लगा लेंगे। जितना हमारा पोंचा है वहाँ तक इसको सिलते हुए पक्का कर लेना है। स्टार्टिंग से और एंड दोनों तरफ से मैंने silai को पक्का किया है। ये स्टिच लग चुका है। अब zip के दूसरे एंड को इस वाली मार्किंग के ऊपर रखते हुए स्टिच कर लेना है। इसे भी सेम इसी तरह से रखना है। zip की उल्टी साइड ऊपर की तरफ करते हुए रखनी है और इस silai को यहाँ पे लगा लेना है। इस silai को मैं Salwar की ऊपर वाली साइड से नीचे वाली साइड को लगा रही हूँ क्योंकि मैं प्रेशर बूट चेंज नहीं कर रही हूँ। तो silai को दोनों एंड से पक्का कर लिया। इतना करने के बाद अब Salwar की ये जो लेग वाली silai होती है इसे लगाना है। तो zip को साइड में करें और इस silai को ऊपर तक कंप्लीट कर लें। आप पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इतना करने के बाद अब ये zip का जो एंड था इसको हम ऐसे मोड़ेंगे और ponche को इस तरफ मोड़ते हुए स्टिच करेंगे। इस स्टिच को लगाने के लिए Salwar को सीधा करना होगा। Salwar को मैंने सीधा कर लिया है। अब जैसे बताया था उसी तरह से एंड को अंदर की तरफ मोड़ दिया और इसको ऐसे मोड़ दिया। मोड़ने के बाद यहाँ किनारे किनारे पे silai लगा देंगे। I hope आप समझ गए होंगे, जैसे मैंने आपको बताया सेम इसी तरह से करना है। और ऐसे ही इस तरफ भी silai लगा देनी है किनारे किनारे पे। ये देखिए zip के इस एंड को भी मैं अंदर की तरफ मोड़ रही हूँ। जो एक्स्ट्रा बुकरम है इसको अंदर की तरफ करते हुए ऐसे silai लगा देनी है। silai को एंड से पक्का कर देना है।
बस इसी के साथ ये zip लग के रेडी हो जाती है। आप चाहो तो यहाँ पे तुरपाई भी कर सकते हो, वैसे करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये zip इसमें लग चुकी है, आप देख सकते हो कितनी फिनिशिंग से zip लगी है और कितनी अच्छी भी लग रही है देखने में। अगर आप मैचिंग zip लगाते हो तो वो नज़र नहीं आएगी, ये नज़र आ रही है। आप इसका साइड से लुक भी देख सकते हो। इसी के साथ ही ये वीडियो कंप्लीट होता है। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.